हेलो फ्रेंड्स, GK के इस चैनल में आपका स्वागत है। आज के इस वीडियो में मैं solar system से रिलेटेड क्वेश्चन लेके आई हूँ। solar system, आप जानते हो कि solar system जो है, solar system total eight planets हैं। पहले नाइन थे बट एक जो है डिस्ट्रॉय हो गया, जिसके कारण अब नाइन थे तो एट अभी बचा है, ठीक है। तो आ, जो एट एट प्लैनेट है उसमें से आपको जो प्लूटो है, प्लूटो जो है, प्लूटो जो प्लैनेट्स था वो डिस्ट्रॉय हो गया, तो अभी total number of planets eight बचे हैं। तो स्टार्ट करते हैं इससे रिलेवेंट क्वेश्चन को। क्वेश्चन नंबर वन, किस देश को उगते हुए सूरज की भूमि के नाम से जाना जाता है? यानी कि उगते हुए सूरज का देश। Which country is known as the land of rising sun? उगते हुए सूरज का देश कौन सा देश कहा जाता है? तो आपको बताना है। यहाँ ऑप्शन दिए गए हैं, option A Japan, option B New Zealand, option C Finland, then option D China. तो इसमें से राइट आंसर क्या होगा आपको चूज़ करना है। तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन ए जापान। जापान को जो है उगते हुए सूरज का देश कहा गया है। Question number two, which country is known as the land of thunderbolts? इसका अर्थ है किस देश को वज्र की भूमि के नाम से जाना जाता है? Thunderbolts it means thunder storm, जो बिजली कड़क के साथ बारिश होती है, बिजली कड़कती है, तो जो है वह इस कौन सा ऐसा देश है जहाँ की ज़्यादा ये होता है थंडर स्टॉर्म? तो इस तरह की का कौन सा देश है उसे आपको बताना है। यहाँ ऑप्शन दिया गया है आपको, option A Bhutan, option B China, option C Mongolia, then option D Thailand. तो इसमें से कौन सा राइट आंसर है आपको चूज़ करना है कि किस देश में ये थंडरस्टॉर्म जो है, थंडरबोल्ट जो है ज़्यादा होता है। तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन ए भूटान। भूटान में जो है ये थंडरबोल्ट जो है वो सबसे ज़्यादा होता है, यानी बिजली कड़कती है, बरस वज्रपात जिसको कहते हैं, वज्रपात ज़्यादा होती है इस जगह पे सबसे ज़्यादा जब भूटान जो है वहाँ पर होता है। Question number three, which continents has the highest number of countries? इसका अर्थ है किस महाद्वीप में सबसे ज़्यादा देश आते हैं। It means जितने भी कंटिनेंट्स हैं मतलब महाद्वीप जिसको कहते हैं। तो नंबर ऑफ महाद्वीप जो है उसमें से पाँच महाद्वीप हैं, उसमें से आपको कौन सा ऐसा महाद्वीप है जिसमें कि सबसे ज़्यादा नंबर ऑफ कंट्रीज़ है, सबसे ज़्यादा देश वाला महाद्वीप कौन सा है? तो यहाँ ऑप्शन दिए गए हैं, option A Asia, option B Europe, option C North India, North America, then option D Africa. तो राइट आंसर कौन सा होगा आपको चूज़ करना है। होप सो बहुतों को इन इन सारे प्रश्नों का उत्तर पता होगा और बहुत लोग नहीं जानते होंगे, कुछ एक प्रश्न के उत्तर जानते होंगे। तो फ्रेंड्स आपसे रिक्वेस्ट है कि आप में से जिसे भी जितने भी प्रश्नों के उत्तर आपने सही जवाब दिया वो कमेंट बॉक्स पे लिख के बताएँ कि आपने कितने प्रश्नों का उत्तर सही दिया। तो इसका राइट आंसर होगा option D Africa. Total number of यहाँ जो कंट्रीज़ हैं 54 कंट्रीज़ हैं, इस एक महाद्वीप में 54 कंट्रीज़ हैं। तो इस तरह से ये सबसे लार्जेस्ट कंटिनेंट्स है। Question number four, which of the following planets is known as the morning and evening star? किस प्लेनेट को मॉर्निंग एंड इवनिंग स्टार माना जाता है, यानी कि सुबह और शाम का तारा, ठीक है, तारा माना जाता है। Option A Mercury, option B Earth, option C Venus, then option D Jupiter. तो आपको इसका राइट आंसर चूज करना है कि इसमें से कौन सा सही जवाब है, किस प्लैनेट्स पे मॉर्निंग एंड प्लैनेट्स को मॉर्निंग यानी सुबह और शाम का तारा कहा जाता है। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन सी वीनस। वीनस को मॉर्निंग और इवनिंग का स्टार कहा जाता है। Question number five, which planet is nearest to earth? It means पृथ्वी के सबसे नज़दीक कौन सा ग्रह है, कौन सा प्लैनेट्स है जो पृथ्वी के सबसे नज़दीक है? Option A Jupiter, option B Mars, option C Mercury, option D Saturn. तो आपको चूज़ करना है कि पृथ्वी के सबसे नज़दीक वाला जो प्लैनेट्स है उसका नाम बताना है। यहाँ आंसर होगा ऑप्शन सी मर्क्यूरी। मर्क्यूरी जो है पृथ्वी के सबसे निकट है। आप पिक्चर्स के थ्रू आप देख सकते हो कि पृथ्वी के सबसे नज़दीक आपको मर्क्यूरी आता है। वीनस उसके आगे वाले लाइन में आपको दिख रहा है, बट वो है दूर, पृथ्वी से ज़्यादा दूर है। और मर्क्यूरी जो है वो पृथ्वी के सबसे नज़दीक जो है वो है Mercury.
Question number six, which planet is our solar system is known as blue planet? हमारे solar system में एट प्लैनेट्स है ना, तो इस एट प्लैनेट्स में कौन सा जो प्लैनेट्स है वो ब्लू प्लैनेट्स के नाम से जाना जाता है? सौरमंडल में किस ग्रह को नीला ग्रह के नाम से जाना जाता है? Option A Venus, option B Saturn, option C Jupiter, then option D Earth. तो इसमें से कौन सा प्लैनेट्स है जिसे कि ब्लू प्लैनेट्स के नाम से जाना जाता है? इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन डी अर्थ। अर्थ जो है वो उसे ब्लू प्लैनेट्स के नाम से जाना जाता है। Question number seven, which is the largest continents? सबसे बड़ा महाद्वीप कौन सा है? तो यहाँ ऑप्शन दिए गए हैं, option A Asia, option B Europe, option C North America, then option D Africa. तो सबसे बड़ा महाद्वीप कौन सा है? तो आपका सबसे महा जो बड़ा महाद्वीप है वो है Asia. Question number eight, in which part of the earth the season on would not changed? It means पृथ्वी के किस भाग में मौसम नहीं बदलता है? यानी कि summer, winter, then rainy season जैसे वेदर चेंज होते हैं ना, सीजन चेंज होते हैं, तो कौन सा ऐसा भाग है पृथ्वी का जिस पर कि ये जो मौसम है वो बदलता नहीं है, यानी कि हमेशा एक जैसा मौसम रहता है, कभी भी सर्दी गर्मी या फिर आपको बरसात नहीं आता है, इक्वल, हमेशा इक्वल सीजन रहता है। तो उस पार्ट का आपको नाम बताना है। तो यहाँ ऑप्शन दिए गए हैं, option A equator, option B polar, option C tropical region, then option D none of this. तो आपको राइट आंसर चूज़ करना है। इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन ए इक्वेटर। इक्वेटर आप ग्लोब पे देख सकते हो कि बीच में मिडिल में जो लाइनिंग है वो इक्वेटर वाला है। तो उस पार्ट में जो भी जगह पड़ता है, जो भी कंट्रीज़ या आते हैं, उन सब जगह पे जो है हमेशा मौसम जो है एक जैसा रहता है, यहाँ वेदर चेंज नहीं होता है। Question number eight, in which part of the earth season would be not changed? तो आपको इक्वेटर इसका राइट आंसर होगा। Okay, now next question, question number nine, when was Earth Day celebrated? Earth Day कब मनाया जाता है, यानी पृथ्वी दिवस कब मनाया जाता है आपको? Option A twenty four September, option B fifth June, option C twenty two April, then D twentieth March.
Your right answer is option C 22 April. Question number 10, who is known as father of Earth Day? Earth Day, पृथ्वी के जो अर्थ दिवस जो मनाया जाता है उसके पिता, अर्थ डे के पिता किसे कहा गया है? Option A Gaylord Nelson, option B Vandana Shiva, then option C Wangari Maathai. Your right answer is option A Gaylord Nelson. तो इसका राइट आंसर होगा गैलॉर्ड नेल्सन। और ये है गैलॉर्ड नेल्सन की पिक्चर, जिन्हें कि फादर ऑफ अर्थ डे कहा जाता है। Question number 11, which country is known as the playground of Europe? इसका अर्थ है किस देश को यूरोप का खेल का मैदान के नाम से जाना जाता है? Option A Australia, option B Holland, option C Switzerland, then option D Ireland, Italy. Right answer is option D Switzerland. Switzerland को यूरोप का खेल का मैदान कहा जाता है। Question number 12, which is the longest planet in our solar system? जिसका अर्थ है सौरमंडल का सबसे बड़ा ग्रह कौन सा है? Option A Venus, option B Mars, option C Jupiter, then option D Mercury. तो आपको राइट आंसर बताना है कि solar system का सबसे बड़ा प्लैनेट्स कौन सा है। Your right answer is option C Jupiter. Jupiter जो है सबसे लार्जेस्ट प्लैनेट है हमारे solar system में। आप जब solar system का पिक्चर देखोगे तो उसमें जो uh, खुद से देखने से uh, जो मेजरमेंट से पता चल जाएगा कि कौन सा सबसे लार्जेस्ट प्लैनेट है। Question number 13, which is the brightest planet in our solar system? It means सौर्य मंडल का सबसे चमकीला ग्रह कौन सा है? सबसे ब्राइटनेस जिसमें है, सबसे चमकीला। Option A Saturn, option B Mercury, option C Venus, then option D none of these. Your right answer is option C Venus. Venus जो है solar system में सबसे ज़्यादा ब्राइटनेस वाला, चमकीला जो है वो प्लैनेट्स है। Question number 14, which planet is known as the watery plant? It means सौर्यमंडल का कौन सा ग्रह पानी वाला यानी जल ग्रह के नाम से जाना जाता है? Option A Mercury, option B Earth, option C Jupiter, then option D Neptune.
तो आपको उस ग्रह का नाम बताना है जो जल के नाम से, जल ग्रह के नाम से जाना जाता है। तो आपको सबसे सिंपल की सबसे ये पता करना है कि सबसे ज़्यादा पानी किस प्लैनेट्स में है, तो उसके अकॉर्डिंग आप आंसर चूज़ कर सकते हो। होप सो बहुतों को इसका आंसर, बहुतों ने इसका आंसर चूज़ भी कर लिया होगा। तो कितनों ने इसका राइट आंसर चूज़ किया वो कमेंट बॉक्स पे लिख के बताएँ। ऑप्शन बी अर्थ। अर्थ जो है वो जल ग्रह के नाम से, यानी कि पानी वाला, सबसे ज़्यादा पानी वाला प्लैनेट्स हैं, क्योंकि अर्थ पे जो है आपको देख सकते हो कितना एरिया जो है वाटर से कवर किया हुआ है, है ना। तो इस तरह से पूरा पृथ्वी में सबसे ज़्यादा जो है पृथ्वी पर ही सबसे ज़्यादा जल है, यानी कि पानी है, watery planet. Question number 15, which is the hottest planet in our solar system? इसका मतलब है सौर्यमंडल का सबसे गर्म ग्रह कौन सा है? हॉट प्लैनेट को बताना है। Option A Uranus, option B Neptune, option C Saturn, then option D Venus. Your right answer is option D Venus. Venus जो है सबसे हॉटेस्ट प्लैनेट है। Question number 16, which planet called red planet in our solar system? सौर्यमंडल के किस ग्रह को लाल ग्रह के नाम से जाना जाता है? Option A Mars, option B Mercury, option C Earth, then option D Uranus. तो आपको ये चूज़ करना है कि कौन सा प्लैनेट रेड प्लैनेट के नाम से जाना जाता है। Your right answer is option A Mars, जो है वो से मंगल ग्रह, मंगल ग्रह जिसे कि रेड प्लैनेट्स के नाम से जाना जाता है, क्योंकि वहाँ पे रेड है, उसका कवर भी आप देख सकते हो रेड है, तो इसलिए रेड प्लैनेट के नाम से जाना जाता है। Question number 17, which of the planet known as the yellow planet? It means आपको सौर्यमंडल में कौन से ग्रह को पीला ग्रह के नाम से जाना जाता है? Yellow planets. Option A Neptune, option B Uranus, option C Venus, option D Jupiter. इसमें से किसे येलो प्लैनेट्स के नाम से जाना जाता है? Your right answer is option C Venus. Venus को जो है येलो प्लैनेट्स के नाम से जाना जाता है, क्योंकि ये पूरी तरह से येलो कवर, येलो से कवर है ये planets. Question number 18, which is the only planets is our solar system that is not named after the god?
It means सौर मंडल का कौन सा ऐसा ग्रह है जिसका नाम भगवान के नाम पर नहीं आता है? तो solar system में एट प्लैनेट्स हैं और एट प्लैनेट्स में जितने भी प्लैनेट्स हैं उन सब का नाम किसी न किसी भगवान से रिलेवेंट है, ठीक है, गॉड से रिलेवेंट करता है। लेकिन कोई एक है उस एट प्लैनेट्स में एक प्लैनेट्स ऐसा है जो कि गॉड से उसका नाम रिलेवेंट नहीं करता है, तो उस ग्रह का आपको नाम बताना है। यहाँ ऑप्शन दिए गए हैं Neptune, Mars, then Venus and Earth. तीन चारों में कौन सा ऐसा ग्रह है जिसका, कौन सा ऐसा प्लैनेट्स है जिसका नाम किसी गॉड से रिलेवेंट नहीं करता है? ठीक है, इसका राइट आंसर होगा अर्थ। अब आप सोचोगे अर्थ कैसे होगा, तो इसके लिए आपको जितने भी प्लैनेट्स हैं उसके नेम को क्लियरली आपको समझना पड़ेगा। जैसे आप देखो मर्क्यूरी है, इसको बुध ग्रह के नाम से जाता, जाना जाता है। Then Venus है, ये शुक्र ग्रह के नाम से जाना जाता है। अर्थ है, इसे पृथ्वी के नाम से जाना जाता है। Then Mars जो है मंगल ग्रह के नाम से जाना जाता है। Then Neptune जो है उसे वरुण, ये भी गॉड का नाम है। Then Uranus Arun, ये भी एक भगवान का नाम है। Then Shani, Saturn जो है वो शनि, ये भी गॉड का नाम है। जुपिटर बृहस्पति, ठीक है, तो ये भी कि एक गॉड से रिलेवेंट करता है। बट अब देखो सारे का, जैसे बुध, शुक्र, मंगल, बृहस्पति, शनि, then आपको अरुण और वरुण, ये सारे नाम जो है वो सारे किसी न किसी गॉड से रिलेवेंट करता है। बट एक अर्थ जो है वो किसी गॉड से रिलेवेंट नहीं करता है। तो आपका राइट आंसर होगा अर्थ। तो अर्थ ही solar system है, पूरे solar system में एट प्लैनेट्स हैं, जिसमें अर्थ ही ऐसा एक प्लैनेट्स है जो कि किसी गॉड के नेम से रिलेवेंट नहीं करता है। तो इसलिए अर्थ जो है आपका वैसा ग्रह है जो किसी भगवान के नाम से, गॉड के नेम से रिलेवेंट नहीं करता है। अदरवाइज बाकी जितने भी सेवन प्लैनेट्स हैं वो सारे गॉड्स के नेम से रिलेवेंट करते हैं। Now this uh, GK question about uh, solar system is completed. Hope so this video is useful for you. यदि आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो अपने फ्रेंड्स और फैमिली को शेयर करना ना भूलें और चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना बिल्कुल ना भूलें। उससे क्या होगा कि जो भी न्यू वीडियोज़ आएंगे वो आप तक, उसके नोटिफिकेशन जो है आप तक पहुंचेंगे और आप वीडियो को देख पाएंगे। ऐसे ही इंपॉर्टेंट एंड इंटरेस्टिंग वीडियोज़ मैं अगले वीडियो में लेके आऊँगी। तब तक के लिए धन्यवाद।